Hello everyone, class 6 mathematics में चैप्टर नंबर 7 हमारा कंटिन्यू है और आज हम ex.7.3 को सॉल्व करेंगे। 7.3 के क्वेश्चन नंबर थर्ड तक हमने पहले ही सॉल्व कर लिए हैं। आज हम बात कर रहे हैं क्वेश्चन नंबर 4 की। तो चलिए क्वेश्चन नंबर 4 देखते हैं। Find the equivalent fraction of three by five having denominator 20, numerator 9, denominator 30, numerator 27। यानी क्वेश्चन हमें क्या कह रहा है कि हमें इक्विवेलेंट फ्रैक्शन फाइंड करना है। किसका फाइंड करना है? थ्री बाय फाइव का। अब थ्री बाय फाइव का इक्विवेलेंट फ्रैक्शन हमें निकालना है और कंडीशन हमारे पास क्या है, इसमें हमको 4 पार्ट दे रखे हैं। यानी इक्विवेलेंट फ्रैक्शन हम इस तरीके से निकालेंगे जैसे कि फर्स्ट पार्ट में दे रखा है डिनोमिनेटर 20, यानी हमें कैसे भी करके ऐसा इक्विवेलेंट फ्रैक्शन निकालना है जिसका डिनोमिनेटर 20 आ जाए। तो डिनोमिनेटर यानी कोई भी फ्रैक्शन है उसका लोअर पार्ट यानी उसके नीचे वाला जो पार्ट होता है उसको हम डिनोमिनेटर कहेंगे, ठीक है। वो अपर पार्ट जो होगा वो न्यूमरेटर होगा और लोअर पार्ट जो होगा वो उसका डिनोमिनेटर होगा, ठीक है। अब आप देखिए इसको हम किस तरीके से सॉल्व करते हैं। तो चलिए अब हम इसको सॉल्व करते हैं। तो हमारे पास दे रखा है थ्री बाय फाइव और कंडीशन दे रखी है कि डिनोमिनेटर हमें कितना लाना है, 20 लेकर आना है। तो अब आप देखिए डिनोमिनेटर यानी ये 5 है, इसकी जगह हमको क्या लाना है, 20 लाना है। तो हम 5 को किससे मल्टीप्लाई करेंगे, क्योंकि 20 तो क्या है 5 से बड़ा होगा, तो 5 को हमें मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। क्योंकि अगर हमें अगर ऐसा क्वेश्चन पूछता कि हमें डिनोमिनेटर 2 लेकर आना है यानी 5 से छोटा लेकर आना है तो हम उसको डिवाइड करते हैं। लेकिन इसने पूछा है कि डिनोमिनेटर हमें 20 लेकर आना है यानी वो 5 से बहुत ही बड़ा है, तो इसके लिए हम क्या करेंगे, मल्टीप्लीकेशन का रूल यूज करेंगे। क्योंकि हम इक्विवेलेंट फ्रैक्शन में क्या देखते हैं, मल्टीप्लीकेशन और डिवाइड देखते हैं। तो अब 5 को हम किससे मल्टीप्लाई करेंगे, क्योंकि 20 आ जाएगा, तो 5 को हम मल्टीप्लाई करेंगे 4 से। तो फ्रैक्शन का रूल क्या होता है कि जिससे हम अगर हम इस डिनोमिनेटर को मल्टीप्लाई कर रहे हैं तो हमें न्यूमरेटर को भी मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, यही फ्रैक्शन का रूल होता है। तो थ्री अपॉन फाइव इसको भी हम 4 से करेंगे, इसको भी हम 4 से करेंगे। 4 से हमने क्यों करा, क्योंकि हमें क्या लाना है, 20 लेकर आना है। तो ये तो आ गया हमारा 20 और ये क्या आ जाएगा थ्री फोर जा ट्वेल्व, ठीक है। तो ए पार्ट हमारा सोल्व हो गया। बी पार्ट में हमको दे रखा है कि न्यूमरेटर 9, यानी न्यूमरेटर हमें क्या लेकर आना है, 9 लेकर आना है।
तो थ्री बाय फाइव यानी हमको अब ऊपर की तरफ हमें क्या लेकर आना है, नाइन लेकर आना है। तो हम थ्री को मल्टीप्लाई किससे करेंगे, थ्री से करेंगे तो ही तो नाइन आएगा। अब फाइव को भी हम किससे करेंगे, उसको भी हम थ्री से करेंगे, क्योंकि ये फ्रैक्शन का रूल होता है। थ्री थ्री जा नाइन, फाइव थ्री जा फिफ्टीन। अब इसी का सी पार्ट है डिनोमिनेटर थर्टी, यानी डिनोमिनेटर हमें क्या लेकर आना है, थर्टी लेकर आना है। तो यही हमारा क्वेश्चन है थ्री बाय फाइव, और डिनोमिनेटर हमें क्या लेकर आना है, थर्टी लेकर आना है। तो थ्री अपॉन फाइव, फाइव को हम मल्टीप्लाई करेंगे सिक्स से, तो थ्री को भी हम सिक्स से मल्टीप्लाई करेंगे, ये हो गया एटीन और ये हो गया थर्टी, यानी डिनोमिनेटर क्या आ गया, थर्टी आ गया। नेक्स्ट हमारे पास है न्यूमरेटर ट्वेंटी सेवन, यानी न्यूमरेटर हमें क्या लेकर आना है, ट्वेंटी सेवन लेकर आना है। तो अब आप देखिए कि हम थ्री को मल्टीप्लाई किससे करेंगे कि ट्वेंटी सेवन आ जाएगा, तो थ्री को हम किससे मल्टीप्लाई करेंगे, नाइन से मल्टीप्लाई करेंगे। तो इसको हम नाइन से करेंगे तो इसको भी हम नाइन से करेंगे, तो नाइन, नाइन थ्री जा कितना हो जाएगा, ट्वेंटी सेवन, और नाइन फाइव जा फोर्टी फाइव। तो ये था question number four. Question number five है find the equivalent fraction of thirty six upon forty eight with numerator nine denominator four. यानी सिमिलरली क्वेश्चन नंबर फोर की तरह ही है ये क्वेश्चन भी। अब यहां पर पूछा क्या है कि हमें इक्विवेलेंट फ्रैक्शन निकालना है थर्टी सिक्स अपॉन फोर्टी एट का, ठीक है। और इसने कंडीशन भी दे दी है कि न्यूमरेटर नाइन, ऐसा इक्विवेलेंट फ्रैक्शन निकालेंगे कि न्यूमरेटर तो नाइन आना ही चाहिए, ठीक है। तो न्यूमरेटर नाइन कैसे आएगा, चलिए क्वेश्चन को सॉल्व करके देखते हैं। अब आप देखिए थर्टी सिक्स अपॉन फोर्टी एट, तो ये है थर्टी सिक्स अपॉन फोर्टी एट, यहां पर आपका न्यूमरेटर कितना आ रहा है, नाइन आ रहा है, यानी ये तो हमारा फिक्स है कि नाइन आ गया है। अब यहां पर हमको निकालना है कि कौन सा नंबर आएगा। तो यहां पर आप डायरेक्ट देख सकते हैं कि नाइन केस कब आएगा, यानी जब हम थर्टी सिक्स को किससे डिवाइड करेंगे, फोर से डिवाइड करेंगे। थर्टी सिक्स को अगर हम फोर से डिवाइड करते हैं तो कितना आ जाता है, नाइन आ जाता है। सिमिलरली अगर हम यहां पर देखिए फोर्टी एट को भी अगर हम फोर से डिवाइड करेंगे तो कितना आ जाएगा, ट्वेल्व आ जाएगा। ये भी आपके पास एक तरीका है। तो यहां पर मैं इसको डिटेल में आपको बता देता हूं कि ये नंबर हमें निकालना है, ठीक है। तो यहां पर आप एक तरीका तो ये है आपके पास थर्टी सिक्स अपॉन फोर्टी एट, क्योंकि नाइन हमको दे रखा है, यानी इसको हमने डिवाइड करा था फोर से, यानी फोर से डिवाइड करेंगे तभी तो नाइन आएगा। तो फ्रैक्शन का रूल होता है कि जो ऑपरेशन आप ऊपर अप्लाई कर रहे हो, यानी न्यूमरेटर में अप्लाई कर रहे हो, वो ही हमें डिनोमिनेटर में भी अप्लाई करना पड़ेगा। तो फोर से डिवाइड करा तो नाइन आ गया, और ये फोर से डिवाइड करा तो ट्वेल्व आ गया।
ये तरीका भी बहुत इजी है। उसके बाद हम अगर इस तरीके से नहीं समझ पा रहे हैं तो हमारे पास एक तरीका और भी है, यानी आप एक तो ये तरीका आप कर सकते हैं, या फिर आपको डायरेक्टली डिवाइड वाला नहीं समझ आ रहा तो आप मल्टीप्लाई वाला रूल भी यहां पर यूज कर सकते हैं। Thirty six upon forty eight. अब यहां पर आप देखिए कि यहां पर हमारे पास ये आ गया है, तो अब आप देखिए ये हमारे पास है नाइन, यहां पर हमको कोई भी नंबर नहीं दे रखा है, तो नाइन और ये है थर्टी सिक्स, इक्विवेलेंट फ्रैक्शन पढ़ रहे यानी, और इक्वल का हम साइन भी लगा रहे हैं, यानी इधर भी इधर थर्टी सिक्स है तो इधर भी हम थर्टी सिक्स इसको बना सकते हैं। हम थर्टी सिक्स कैसे बनाएंगे, तो हमारे पास हमारे पास अप्लाई करने के लिए कोई भी नंबर हम अप्लाई कर सकते हैं मल्टीप्लाई के थ्रू, या फिर हम डिवाइड करके इक्विवेलेंट फ्रैक्शन बना सकते हैं। तो यहां पर थर्टी सिक्स कब आएगा, जब नाइन की टेबल हम बोलेंगे फोर टाइम, ठीक है, तो हमारे पास थर्टी सिक्स आ जाएगा। तो फ्रैक्शन के रूल के अकॉर्डिंग हम क्या करेंगे कि यहां पर भी जो भी नंबर है उसको फोर से मल्टीप्लाई करेंगे। अब यहां पर नंबर क्या है, तो नंबर क्या आएगा यहां पर, अब आप स्वयं बता सकते हैं कि यहां पर आ जाएगा ट्वेल्व, यानी ट्वेल्व फोर जा फोर्टी एट। तो अब आप देखिए सेम नंबर अगर होते हैं तो वो क्या हो जाते हैं, कट जाते हैं, तो ये नाइन अपॉइंट ट्वेल्व इसका आंसर आ गया। ठीक है, इसी का सेकंड पार्ट देखते हैं। सेकंड पार्ट में हमारे पास है डिनोमिनेटर फोर, यानी हमको डिनोमिनेटर क्या लेकर आना है, फोर लेकर आना है कैसे भी करके। तो यहां पर आप देखिए ऐसा कौन सा नंबर है जिसकी टेबल अगर हम फोर टाइम बोलते हैं तो फोर्टी एट आ जाएगा, तो वो नंबर है ट्वेल्व, ट्वेल्व फोर जा फोर्टी एट। तो यहां हमने ट्वेल्व अप्लाई करा, यानी फोर की टेबल हम ट्वेल्व टाइम बोलेंगे तो इधर भी हमें ट्वेल्व तो लिखना ही पड़ेगा। अब ट्वेल्व की टेबल हम कितने टाइम बोलेंगे कि थर्टी सिक्स आ जाएगा, थ्री टाइम बोलेंगे, तो ये ट्वेल्व ट्वेल्व कट गया और ये बचा हमारे पास थ्री बाय फोर। तो ये था question number five. Question number six देखते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स है check whether the given fraction are equivalent, यानी इनमें हमारे पास जो फ्रैक्शन दे रखे हैं उनमें हमें बताना है कि वो इक्विवेलेंट है या इक्विवेलेंट नहीं है। तो चलिए देखते हैं इसके भी पार्ट हम। तो इसका फर्स्ट पार्ट है five upon nine and thirty upon fifty four. तो इक्विवेलेंट फ्रैक्शन है या नहीं है, इसके लिए हम क्या करेंगे, यहां पर क्रॉस मल्टीप्लीकेशन का रूल यूज करेंगे। बाय क्रॉस मल्टीप्लीकेशन ठीक है, यहाँ पर मैंने डायरेक्ट शॉर्ट में लिख लिया है। अब क्रॉस मल्टीप्लिकेशन कैसे होता है, ये होता है इधर मल्टीप्लाई और ये होता है इधर मल्टीप्लाई। तो हम मल्टीप्लाई भी कर लेंगे इसको, फाइव मल्टीप्लाई फिफ्टी फोर और इक्विवेलेंट है तो हम इक्वल शो करेंगे एक बार तो थर्टी मल्टीप्लाई नाइन। फाइव को फिफ्टी फोर से करा हमने मल्टीप्लाई, फाइव फोर जा ट्वेंटी का जीरो, टू कैरिंग, फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव और टू ट्वेंटी सेवन, और ये हो रहा है नाइन थ्री जा ट्वेंटी सेवन और जीरो का जीरो। अब आप देखिए यहां पर दोनों इक्वल आ रहे हैं, टू सेवेंटी और टू सेवेंटी, यानी ये क्या है, इक्विवेलेंट फ्रैक्शन है। तो यहां पर हम लिख लेंगे यस, इक्विवेलेंट फ्रैक्शन में ये है। आप क्वेश्चन के अकॉर्डिंग स्टेटमेंट भी लिख सकते हैं। चलिए सेकंड देखते हैं, three upon ten, twelve upon fifteen. Three upon ten और ट्वेल्व अपॉन फिफ्टीन, इधर भी हम क्या करेंगे, बाय क्रॉस मल्टीप्लीकेशन थ्री को फिफ्टीन से मल्टीप्लाई करेंगे इक्वल ट्वेल्व को हम टेन से मल्टीप्लाई करेंगे, और फिफ्टीन थ्री जा फोर्टी फाइव और ट्वेल्व टेन जा वन ट्वेंटी। ठीक है, तो क्या ये इक्वल आ रहा है, ये नॉट इक्वल है, यानी ये इक्विवेलेंट फ्रैक्शन नहीं है। ठीक है, तो ये आप यहां पर स्टेटमेंट लिख लीजिए, नॉट इक्विवेलेंट फ्रैक्शन। इसको भी आप देखिए, seven upon thirteen, five upon eleven, तो seven multiply eleven, five multiply thirteen, seven और इलेवन को मल्टीप्लाई किया सेवेंटी सेवन आ गया, और थर्टीन को हमने फाइव से मल्टीप्लाई किया तो ये आ रहा है सिक्सटी फाइव। क्या ये इक्वल है? नहीं है, तो ये इक्विवेलेंट फ्रैक्शन नहीं है। ठीक है, अब हम देख रहे हैं क्वेश्चन नंबर सेवन को, reduce the following fraction to simplest form, यानी हमें क्या करना है, इनको सिंपलेस्ट फॉर्म में कन्वर्ट करना है। तो ये बहुत ही इजी है, इसको सिंपलेस्ट फॉर्म में हम किस तरीके से कन्वर्ट कर सकते हैं। तो यहां पर देखिए अब इसको, तो फर्स्ट हमारे पास दे रखा है फोर्टी एट अपॉन सिक्सटी। अब आप देखिए आपको क्या देखना है कि सिंपलेस्ट फॉर्म में अगर हमें कन्वर्ट करना है तो उसके लिए हमें क्या देख, क्या आना चाहिए, टेबल आनी चाहिए। और तो आप देखिए कि फोर्टी एट और सिक्सटी ऐसी टेबल आप बताइए कि ये दोनों ही नंबर जो है उस टेबल में आ जाए। बड़ी से बड़ी टेबल आप बता सकते हैं यहाँ पर। तो यहाँ पर हम बताते हैं ट्वेल्व की टेबल, यानी ट्वेल्व की टेबल में फोर्टी एट भी आते हैं और ट्वेल्व की टेबल में सिक्सटी भी आते हैं। अब फोर्टी एट कितने टाइम आते हैं, तो यहां पर आप देखिए कि ये आता है ट्वेल्व की टेबल में फोर टाइम आता है। तो हम डायरेक्ट यहाँ पर कटिंग वाला मेथड यूज करेंगे। तो यहाँ पर कटिंग कैसे होगी, ट्वेल्व की टेबल में ये भी आता है और ये भी, दोनों ही आने चाहिए तभी तो जाके कटिंग होगी। तो ट्वेल्व फोर जा फोर्टी एट और ट्वेल्व फाइव जा सिक्सटी, कट गए दोनों ही, यानी ये आ रहा है फोर टाइम और ये आ रहा है फाइव टाइम, तो फोर अपॉन फाइव इसका आंसर हो गया। बी पार्ट देखिए अब आप, तो इसमें जीरो और जीरो यानी जो पीछे की तरफ जीरो है वो तो कट जाते हैं, बचा हमारे पास क्या है फिफ्टीन और सिक्स। अब फिफ्टीन और सिक्स किस टेबल में आएंगे, थ्री की टेबल में आएंगे। फिफ्टीन कितने टाइम आएगा, फाइव टाइम, और सिक्स कितने टाइम आएगा, टू टाइम। ठीक है, तो इसका आंसर आ रहा है फाइव अपॉन टू। अब यहां पर है हमारे पास एटी फोर अपॉन नाइनटी एट, तो ये दोनों किसकी टेबल में आते हैं, फोर्टीन की टेबल में आता है। ये आता है सिक्स टाइम और ये आता है सेवन टाइम, तो सिक्स अपॉन सेवन। अब हमारे पास है ट्वेल्व अपॉन फिफ्टी टू, तो दोनों ही किसकी टेबल में आएंगे, तो दोनों को हम काट सकते हैं। किससे काटेंगे इसको हम, फोर से इसकी कटिंग हो जाएगी। ठीक है, ये तो आता है फोर की टेबल में थ्री टाइम और ये आ जाएगी फोर की टेबल में, यानी इसको हम डिवाइड करके देख सकते हैं। तो फोर वन जा फोर, फाइव है तो वन इसके पास लगा, ये आ गया थ्री अपॉन थर्टीन। ठीक है, seven upon twenty eight, seven की टेबल में आएगा, सेवन वन जा सेवन और ट्वेंटी एट कितने टाइम आता है, फोर टाइम आता है, तो वन अपॉन फोर इसका आंसर हो जाएगा। नंबर एट है Ramesh had twenty pencils, Sheelu had fifty pencils and Jamal had eighty pencils. यानी रमेश के पास ट्वेंटी पेंसिल्स है, शीलू के पास फिफ्टी पेंसिल्स है और जमाल के पास कितनी पेंसिल है, एटी पेंसिल है। आफ्टर फोर मंथ, चार महीने के बाद Ramesh used up ten pencils. Ramesh क्या करता है, टेन पेंसिलों को यूज कर लेता है, यानी उसके पास ट्वेंटी थी उसमें से टेन को वो यूज कर लेता है। Sheelu used up twenty five pencil और शीलू के पास फिफ्टी थी उसमें से ट्वेंटी फाइव वो यूज कर लेता है। Jamal used forty pencil, Jamal forty pencil का यूज कर लेता है। What fraction did each use up. अब ये कह रहा है कि हमें फ्रैक्शन में निकालना है कि उन्होंने कितनी पेंसिल जो है वो यूज कर ली है। ठीक है, ये हमें फ्रैक्शन में निकालना है। Check if each has used up an equal fraction of her his pencils. और हमें क्या देख, आ, देखना है कि चेक करना है कि उनका जो यूज्ड पेंसिल का जो फ्रैक्शन है क्या वो इक्वल आ रहा है या नहीं आ रहा है, ये हमें चेक करना है। यानी पहले हमें क्या करना है, इनका फ्रैक्शन निकालना है यूज्ड पेंसिल का, और उसके बाद हमें क्या करना है, फ्रैक्शन को चेक करना है कि वो इक्वल है या नॉट इक्वल है। तो चलिए इसका सॉल्यूशन देखते हैं।
तो देखिए अब आप, रमेश के पास ट्वेंटी पेंसिल है तो पहले हम रमेश का निकालेंगे। रमेश के पास कितनी पेंसिल्स है? टोटल उसके पास ट्वेंटी पेंसिल है तो total pencils is equals to twenty, यानी उसके पास ट्वेंटी पेंसिल है। अब हम देखेंगे कि रमेश ने कितनी पेंसिल्स को यूज कर लिया है। तो पेंसिल यूज्ड, इसने कितनी यूज करी है? तो ट्वेंटी में से उसने कितनी यूज करी है? टेन यूज करी है, ये टेन, ठीक है, टेन उसने यूज कर ली। अब इसका हम पहले फ्रैक्शन निकाल लेंगे। अब फ्रैक्शन में मैंने आपको पहले ही बताया था कि जो टोटल है वो हमेशा कहाँ आता है, उसके डिनोमिनेटर में आता है। तो टोटल उसके पास कितनी है? ट्वेंटी पेंसिल, उसमें से उसने टेन यूज कर लिए, तो ये बन गया इसका फ्रैक्शन। अब आप देखिए इस फ्रैक्शन को अगर हम सोल्व करेंगे तो जीरो से जीरो कट हो गया, वन अपॉन टू। सिमिलरली अब हम निकालेंगे रमेश के बाद शीलू। तो शीलू के पास टोटल पेंसिल्स है, शीलू के पास कितनी पेंसिल्स है? उसके पास फिफ्टी पेंसिल्स है और यूज्ड पेंसिल कितनी है? ट्वेंटी फाइव। तो इसका फ्रैक्शन क्या हो जाएगा? फिफ्टी और ये ट्वेंटी फाइव, ठीक है। अब इसको हम सॉल्व करेंगे तो फिफ्टी वन जा फिफ्टी की ये कटेंगे ट्वेंटी फाइव की टेबल से, तो ट्वेंटी फाइव वन जा ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव टू जा फिफ्टी, यानी इसका फ्रैक्शन भी क्या आ रहा है? One by two. अब थर्ड जो है वो कौन है? जमाल। तो जमाल के पास टोटल पेंसिल्स है एटी और यूज्ड कितनी करी है उसने? फोर्टी। तो अब इसका भी फ्रैक्शन क्या हो जाएगा? फोर्टी अपॉन एटी, यानी एटी में से उसने फोर्टी यूज करी। तो इसको भी अब आप देखिए जीरो से जीरो कट गया, फोर वन जा फोर, फोर टू जा एट, यानी वन अपॉन टू इसका भी फ्रैक्शन आ रहा है। तो आपने एक चीज यहां पर नोटिस करी होगी कि हर एक का जो फ्रैक्शन है वो क्या आ रहा है? इक्वल आ रहा है। अब हमें जो क्वेश्चन में पूछा था वो क्या पूछा था कि पहले हमें क्या करना है, फ्रैक्शन निकालना है, और उसके बाद हम क्या करेंगे कि चेक करेंगे कि जो फ्रैक्शन है वो इक्वल है या इक्वल नहीं है। तो हमने फ्रैक्शन निकाल लिया है और हमें क्या पता चल गया है कि जो फ्रैक्शन है वो क्या है, इक्वल फ्रैक्शन है।
Since all of them used half of pencils, therefore each one used equal fraction of pencil. यानी यहाँ पर हमने क्या देखा है कि जो फ्रैक्शन आया है वो कितना आया है, वन बाई टू आया है, यानी उन्होंने जो पेंसिल यूज करी है वो हाफ यूज करी है, यानी जितनी पेंसिलें उनके पास थी उनमें से आधी आधी पेंसिलें उन्होंने क्या कर ली है, यूज कर ली है। और जो फ्रैक्शन आया है वो कैसा आया है, इक्वल आया है। सिमिलरली, अ, हमें जो क्वेश्चन में पूछा था वही है ये यहाँ पर कि इसका फ्रैक्शन निकालना है और उसके बाद हमें क्या बताना है कि फ्रैक्शन इक्वल है या नहीं है। तो यहाँ पर ये क्वेश्चन सॉल्व हो चुका है। अब हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर 9 को। क्वेश्चन नंबर 9 है match the equivalent fraction and write two more for each. यानी हमारे पास इस साइड एक पार्ट दे रखा है, इस साइड एक पार्ट दे रखा है। अब हमें क्या करना है कि इस क्वेश्चन में पूछा है कि इन्हें आप मैच कीजिए। मैच करने के बाद इनके टू, टू और इक्विवेलेंट फ्रैक्शन भी हमें निकालने। तो हम मैच कैसे करेंगे, पहले इन, इसको हम क्या करेंगे, सिंपलेस्ट फॉर्म में चेंज करेंगे, क्योंकि इसको देखकर तो हमें पता नहीं चल रहा है कि किससे मैच करेंगे। इसको अगर हम सिंपल फॉर्म में यानी स्मॉलेस्ट टर्म में इसको अगर लेके जाएँगे तो हमारा इनमें से कोई एक आंसर आ जाएगा और हम उसको मैच कर देंगे। तो कैसे करेंगे हम देखते हैं। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, इसको स्मॉलेस्ट फॉर्म में चेंज कर लेंगे। तो अब आप देखिए 0 से 0 कट गया और 25 और 40 किसकी टेबल से कटेंगे, ये 5 की टेबल से कट जाएगा, ये तो कटेगा 5 टाइम और ये कितने टाइम कटेगा, 8 टाइम कटेगा। ठीक है, तो इसका जो आंसर आ रहा है वो आ रहा है फाइव अपॉन एट। अब इसने कहा है कि इसके टू टू हमें और क्या निकालने हैं, फ्रैक्शन निकालने हैं। तो हम टू टू इसके फ्रैक्शन और निकाल सकते हैं। फाइव टू ज़ा टेन, एट टू ज़ा सिक्सटीन, फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन, एट थ्री ज़ा ट्वेंटी फोर। ठीक है, अब हम इसको भी सॉल्व कर लेते हैं। तो ये 0 से 0 कट गया और 18 और 20 अब हम किससे यहाँ पर कट करेंगे, तो ये 2 से हम कट कर सकते हैं, 9 और ये आ रहा है 10, यानी इसका आंसर आ रहा है nine upon ten. Nine upon ten को हम और भी इसके इक्विवेलेंट फ्रैक्शन निकालने हैं, तो नाइन टू ज़ा एटीन, टेन टू ज़ा ट्वेंटी। इसी तरीके से हम एक को निकालेंगे यहाँ पर ट्वेंटी सेवन एंड थर्टी, यानी इसकी भी टेबल लिखनी है, इसकी भी टेबल लिखनी है। टू टू हमने और निकाल लिए। अब आप देखिए यहाँ पर ये भी 0 से 0 कट गया और 66 और 99 है, तो ये हम 11 से यहाँ पर डायरेक्ट काट देंगे, तो 6 और 9, तो ये हो रहा है 6 और 9। 6 और 9 वापस कट हो सकता है, किससे कट होगा, 3 से कट होगा, कितने टाइम, 2 टाइम और ये 3 टाइम, 2 अपॉन थ्री। इसके भी हमें टू इक्विवेलेंट फ्रैक्शन और निकालने हैं, टू टू ज़ा फोर, थ्री टू ज़ा सिक्स, और उसके बाद एक और निकालेंगे सिक्स और नाइन, ठीक है। सिमिलरली आगे वाले को भी हम कटिंग करेंगे, इसकी भी जीरो से जीरो और डायरेक्ट एटीन से कट हो जाएगा, एटीन वन ज़ा एटीन, एटीन टू ज़ा थर्टी सिक्स, तो इसका आ रहा है वन अपॉन टू। इसके भी इक्विवेलेंट फ्रैक्शन देखेंगे तो यहां आ जाएगा वन टू ज़ा टू, टू टू ज़ा फोर, वन थ्री ज़ा थ्री और टू थ्री ज़ा सिक्स। नेक्स्ट का भी हम करेंगे इसी तरीके से, जीरो से जीरो कट हो गया, टू से कटिंग, यहां पर हम कटिंग करेंगे इलेवन से, इलेवन टू ज़ा ट्वेंटी टू, इलेवन फाइव ज़ा फिफ्टी फाइव, टू अपॉन फाइव। इसके भी टू हमें इक्विवेलेंट फ्रैक्शन लिखने हैं, टू टू ज़ा फोर, फाइव टू ज़ा टेन, टू थ्री ज़ा सिक्स, फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन, ठीक है। तो इस तरीके से इक्विवेलेंट फ्रैक्शन हमें निकालने हैं। अब हमें क्या करना है कि इनको मैच करना है। अब आप देखिए इनमें से एक भी अगर आपको इधर नजर आ रहा है तो आप इसको क्या कर लेंगे, डायरेक्ट मैच कर लेंगे। तो फाइव अपॉन एट आपको नजर आ रहा है यहाँ पर, तो इसको हम इधर डी से मैच कर लेंगे। यहां पर अब आप देखिए नाइन अपॉन टेन नजर आ रहा है ये ई वाला, तो इसको हम ई से मैच कर लेंगे। Two upon three, four upon six या सिक्स अपॉन नाइन, इनमें से कोई भी एक अगर आपको इधर दिख रहा है तो उस पर आप मैच कर सकते हैं। तो टू अपॉन थ्री हमें दिख रहा है ए पर, ठीक है। अब यहां देखिए वन अपॉन टू हो गया ये सी पर, और ये टू अपॉन फाइव जो है वो ये बन गया आपका बी पर। तो इस तरीके से हमें इन्हें मैच करना है। तो ये थी ex.7.3।